नमस्कार मैं किताब सभी का One India हिंदी में स्वागत करता हूँ मौजूदा समय में क्रिकेटर्स को अपनी फैमली के साथ वक्त बिताने का मौका कम ही मिल पाता है लेकिन IPL के समय में क्रिकेटर्स अपनी फैमली के साथ होते हैं इन दिनो भारत में IPL का धूम मचा हुआ है हमारे चहेते क्रिकेटर्स की पतनिया भी इस टेडियम में बैड कर मैच खूब इंज्वाय कर रही है साक्षिश सिंग धोनी, अनुषका शर्मा और रितिका सजदे जैसी कई भारती क्रिकेटरों की वाइप इन दिनो सुर्खियों में है लेकिन किंग्स लेवन पंजाब टीम के बल्ले बाद मनुज तिवारी की वाइप सुश्मिता अपनी खूबसूर्ती से दर्शकों का दिल जीत रही है हाला कि सुश्मिता रवायत जादा तर लाइम लाइट में नहीं आती लेकिन गुरुवार को किंग्स लेवन पंजाब और संव्राइजर्स हैधराबाद के मुकाबले से पहले सुश्मिता सुर्खियों में आ गए दरसल गुरुवार को सुश्मिता के जन्मदिन के मौके पर मनोज तिवारी की IPL सीजन 11 में पहली बार पंजाब टीम में जगा मिली मनोज को युवराज सिंग की जगा शामिल किया गया इस मौके पर मनोज ने अपनी सूशल मीडिया अकाउंट पर फोटो शेयर करते हुए लिखा जन्मदिन मुबारक हो स्वीठार्ट तुम मुझे पूरा करती हो जन्मदिन की तुम्हे धेर सारी शुब काम नाए आपको बता दे कि साल 2013 में मनोज ने अपनी लॉंग टाइम गल्ड फ्रेंड सुश्मिता रॉय के साथ बंगाली रिती रिवाज से शादी की थी लेकिन सुश्मिता सबसे पहले लोगों की नजरों में तब आई जब मालदीव घूमने के दौरान उन्होंने अपनी फोटो सूशल मीडिया पर शेयर की असल जिन्दगी में ये दोनों का पस काफी रॉमांटिक है और सूशल मीडिया पर फोटो लगातार शेयर करते रहते हैं फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और खबरों के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ